अरशियों ने का कि ग्रहन काल में कभी भी बाहर ने निकलना चाहिए सूतक काल में भोजा नादी नहीं करना चाहिए उमा कांता नंजी ने बहुत अच्छी बात कही कि उसे जठराग्णी जो है कमजोर हो जाती है ग्रहन काल में अनेक प्रकार के जीव जन्तू विशानू जो है उत्पन में भोजा नादी नहीं करना चाहिए दाजकुमार जी आप बोल रहे हैं कि आप कुछ खाईए मत गौहर रजासाब कुछ खाते वे ये जताने की कोशिश कर रहे हैं कि खाना एक सामाने प्रक्रिया है